जालंधर इलेक्शन के बाद एक बार फिर से पंजाब BJP सरगर्म नजर आ रही है। अब प्रदेश कार्यकारिणी जो है वो दोबारा घोषित की गई है। बातचीत करेंगे, हमारे साथ Subhash Sharma हैं, सीनियर नेता हैं BJP से। सुभाष जी, नई प्रदेश कार्यकारिणी जो है वो घोषित की गई है, किन किन को बीच में जगह दी गई है?
पार्टी के हर तीन साल बाद नया संगठन बनता है। टीम जो थी प्रदेश की वो पहले बन गई थी, कार्यकारिणी को कल अध्यक्ष जी ने घोषित किया है। उसमें पार्टी के जितने भी सीनियर लोग हैं जिनके पास राष्ट्रीय पार्टी में जिम्मेदारियां हैं उनको भी जगह मिली है। तरुण चुग जी हैं, हमारे राष्ट्रीय महामंत्री हैं, कैप्टन अमरिंदर साहब हैं, सुनील जाखड़ जी हैं, राणा गुरमीत सोढी जी हैं, सोम प्रकाश जी हैं। तो इतने जितने बड़े नेता हैं पार्टी के उन सबको हमने कार्यकारिणी में स्थायी आमंत्रित सदस्य के रूप में रखा है। और इसके अलावा पंजाब के सभी जिलों से और सभी विधानसभाओं से रिप्रेजेंटेटिव जो हैं इस प्रदेश कार्यकारिणी में हमने लिए हैं। और अध्यक्ष जी ने ध्यान रखा है कि पंजाब के सभी क्षेत्रों का भी इसमें रिप्रेजेंटेशन हो और पंजाब के जितने वर्ग हैं उन सब का भी रिप्रेजेंटेशन हो। एक बहुत ही बैलेंस्ड एग्जीक्यूटिव जो है वो कल डिक्लेयर हुई है।
इनमें देखा जा रहा है कि कुछ लोग जो है वो नए भी शामिल किए गए हैं, तो उन्हें किस तरह से जिम्मेवारी बांटी गई है?
नहीं, पार्टी में जो सीनियर लोग आए हैं उनको निश्चित रूप से सबको स्थान देना ही है। उन सबको कुछ ना कुछ काम अध्यक्ष जी जैसा ठीक समझेंगे आने वाले दिनों में विस्तृत करेंगे।
जालंधर उपचुनाव के बाद रिजल्ट को देखते हुए क्या ये नई कार्यकारिणी जो है वो घोषित की गई है? क्योंकि देखा जा रहा है कैडर तो हर बार बढ़ रहा है BJP का पंजाब में, पर सीटें नहीं आ रही हैं।
हाँ, अभी वोटें बढ़ रही हैं, सीटें बढ़ने में थोड़ा समय है, लेकिन मुझे लगता है कि पार्टी की परफॉर्मेंस जो है जालंधर में भी ठीक रही है। और अगर मैं इसको विधानसभा के नज़रिए से देखूं तो दो सीटों पर भारतीय जनता पार्टी ने लीड ली है। 2022 में 9 की 9 सीटों में से 5 पे कांग्रेस और 4 पे आम आदमी पार्टी आगे थी। इस बार 7 पे आम आदमी पार्टी और 2 में BJP का आगे आना ये दिखाता है कि एक साल में ही BJP की रफ्तार भी बढ़ी है और हमारी वोटें भी लगभग 5% वोट पिछले एक साल में हमने बढ़ाया है। 2024 आते आते ये वोटें भी बढ़ेंगी और ये वोटें सीटों में कन्वर्ट भी होंगी और हमें पूरी उम्मीद है कि जनरल इलेक्शंस में अच्छी मात्रा में पार्टी पंजाब से सीटें जीतेगी।
सुभाष जी, आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि अब जो लोकसभा चुनाव है उसमें भी बहुत कम समय रह गया है, तो उसको देखते हुए कार्यकारिणी के द्वारा काम कब से शुरू किए जाएंगे और क्या कुछ इसमें रहेगा?
नहीं, काम तो चल ही रहा है, काम को ऐसे शुरू करने वाली नहीं है। पुरानी कार्यकारिणी काम कर रही थी, उसी में से कुछ नए लोगों को शामिल करके नई कार्यकारिणी बनी है। हमारी परसों पहली बैठक है कार्यकारिणी की, उसमें अध्यक्ष जी रहेंगे और उस कार्यकारिणी बैठक में हम आगे का पूरा रोड मैप, खास करके सरकार के 9 साल पूरे हो रहे हैं उस पर जो कार्यक्रम होने हैं उसकी रूपरेखा बनेगी और फिर चुनाव की तैयारियों में कैसे सबने जुटना है वो सारा काम जो है अध्यक्ष जी सबको अपना अपना काम देंगे और जो काम अध्यक्ष जी देंगे उसके अनुसार सारी टीम काम करेगी।
सोमवार से।
तो ये थे हमारे साथ बीजेपी नेता Subhash Sharma, जिन्होंने बताया कि नई प्रदेश कार्यकारिणी जो गठित की गई है उसको लेकर के सोमवार को एक मीटिंग रखी जाएगी और उसके बाद निश्चित किया जाएगा कि किसकी ड्यूटी कहां पर लगनी है और किस तरह से काम किया जाना है। क्योंकि बेशक जालंधर उपचुनाव तो भारतीय जनता पार्टी अपने नाम नहीं कर सकी, पर आगे के जो लोकसभा चुनाव होने हैं उसमें ज़्यादा सीटों के लिए ये कार्यकारिणी जो है बेहतर परिणाम लाने में कितना सफल होगी, ये देखना वाली बात होगी। वीडियो जर्नलिस्ट सूरज के साथ Khabrain Abhi Tak के लिए चंडीगढ़ से हरसिमरत।